किसान भाइयों, बहुत से ऐसे किसान होते हैं जो जानकार होते हैं, वो अच्छा खासा दुकान से दवा लाकर खेतों पर छिड़काव करते हैं, जिससे कि अपनी फसलों पर अच्छा उत्पादन पाते हैं। और बहुत से ऐसे किसान होते हैं कि रिटेलर या दुकानदार से दवा लाकर छिड़काव करते हैं, जिससे अच्छे रिजल्ट देखने को नहीं मिलती है। आज इसी से रिलेटेड जानकारी बताने वाला हूँ कि हमारी जो फसल होती है वो दो कैटेगरी का होता है। दो भागों में हम बांटकर जानेंगे। तो पहला भाग होता है कि हमारी जो फसल होती है उसमें अधिक जड़ों का विकास होता है, पौधों में वृद्धि होती है, जैसे कि जड़ों का विकास होना, कलियों का अधिक फुटाज होना या पत्तियां चौड़ा होना या अधिक से अधिक पौधों में वृद्धि होना, बढ़ना, ये सभी उत्पादन को बढ़ाने में मदद करती है। अब दूसरा है, दूसरा भाग है कि हमारी जो फसल होती है उसमें अधिक से अधिक फूल आना, अधिक से अधिक फल लगना, ये दूसरा भाग होता है। अगर ये दो चीज़ हमारे फसलों पर नहीं पाई जाती है, अगर हमारी फसल पर अधिक पौधा का विकास होता है और फूल ही नहीं आता है, तो हमारे उत्पादन में गिरावट आती है, हमारे उत्पादन में कमी आती है। अगर हमारे पौधों का विकास ही नहीं होता है तो फूल में भी कमी आती है, फल में भी कमी आती है। तो किसान भाइयों, आज दो भागों में इसलिए हम फसलों को बांटे हैं ताकि किसान भाइयों नहीं जानते हैं कि हमें किन किन समय कौन सी टॉनिक का प्रयोग करना है, जिससे कि हमें अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगी। काहे कि प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर और प्लांट ग्रोथ प्रमोटर, ये दो ऐसी दवा है जो कि आपकी फसलों को अच्छा रिजल्ट देता है। अगर किसान भाई प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर और प्लांट ग्रोथ प्रमोटर ये दो चीज़ों को नहीं समझते हैं, जिससे कि आपको बुरा प्रभाव, बुरा परिणाम देखने को मिलता है। तो किसान भाइयों, प्लांट ग्रोथ प्रमोटर में होता है कि आपकी जो फ़सलें होती है, प्रथम अवस्था में होता है, फूल आने से पहले की अवस्था होती है, जिसमें आपकी पत्तियाँ चौड़ी होती है, कलियाँ का फुटाज बहुत अधिक होता है, तना मोटा होता है, जड़ का विकास होता है, जिससे कि पूरा पौधा में विकास देखने को मिलती है। तो इसका दवा किसान भाइयों आप प्रयोग कर सकते हैं इफ्को कंपनी का सागरिका और पोषक सुपर दूसरा दवा है। तीसरा दवा है कि बायोइटेक्स और चौथी दवा है रफ्तार और पांचवा जो दवा है perfextgibb और छठी दवा है चौबीस क्रेट। ये सभी जो दवा बताए हैं यह प्लांट ग्रोथ प्रमोटर है, जो कि आपकी फसलों का विकास करेगा, पत्तियाँ चौड़ी करेगी, जड़ का विकास होगा और जो तना होगा वह मोटा होगा, कलियाँ का फुटाज अधिक से अधिक आएगा। तो किसान भाइयों, आज से जानेंगे कि प्लांट ग्रोथ प्रमोटर दवा का प्रयोग हमें कब करना है। तो ये थी जानकारी। अब प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर में होता है कि आपकी फूल व फल अधिक से अधिक वृद्धि होती है, अधिक से अधिक विकास होता है। इसमें जो पौधों का विकास नहीं होता है, इसमें फूलों का विकास होता है, फूल अधिक से अधिक आता है, फूल नहीं झड़ता है और फल अधिक से अधिक आता है, फल नहीं गिरता है। प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर दवा में miraculam दवा हुआ और planofix हुआ और दमन प्लस और बायो PGR, गोदरेज कंपनी का डबल और सिंजेंटा कंपनी का कल्टर। तो कल्टर जो दवा है इसको भी हम प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर में रखे हैं, क्योंकि यह फल का विकास करता है, जो कि कंद, जितने भी कंद वर्गीय फसल होती है, जैसे आलू हो गया या शकरकंद हो गया, प्याज हो गया, लहसुन हो गया, जो ज़मीन के अंदर बैठने वाले फल होती है, कंद होती है, उसका विकास करता है, उसे बढ़ाने में काम करता है कल्टर दवा। तो किसान भाइयों, ये थी जानकारी जो किसान भाइयों को अच्छी जानकारी मिली, क्योंकि बहुत से किसान नहीं जानते, ये दोनों टोनिक को सेम समझते हैं। अगर सेम समझकर जहाँ पर आपकी फूल देने की अवस्था हो, उस समय हम पौधों की वृद्धि का दवा देते हैं, प्रमोटर दवा का प्रयोग करते हैं तो इससे हमें नुकसान देखने को मिलता है, क्योंकि उस समय फ़सलों का विकास होता है, फूलों में वृद्धि नहीं आती है। इसलिए किसान भाइयों, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर दवा जब आपके फ़सल फूल व फल आने का समय आ गया हो तो उस समय प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर दवा का प्रयोग करें और जिस समय आपकी प्रथम अवस्था हो, पौधे बनने की अवस्था हो, उस समय प्लांट ग्रोथ प्रमोटर दवा का प्रयोग करें। तो ये थी आज की जानकारी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर करें ताकि दूसरे किसान को भी ये जानकारी मिले। और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा लें ताकि नेक्स्ट वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। इतना ही। शुरू से अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।